सबको राम राम, नमस्कार। मैं Amit Vashist एक बार फिर आपके सामने हूँ। दोस्तों 25 जुलाई 1975 को जब इमरजेंसी अनाउंस हुई थी, उस दिन को भारत सरकार मनाएगी संविधान हत्या के दिव, हत्या दिवस के रूप में। और कांग्रेस पार्टी ने अनाउंस किया है कि 8 नवंबर को मनाएँगे रोजगार हत्या दिवस, क्योंकि उस दिन नोटबंदी हुई थी 2016 में। दोनों पार्टियाँ दोनों एक दूसरे के ऊपर लांछन लगा करके, पुरानी बातों को याद करके लोगों का ध्यान डाइवर्ट करने की पूरी मंशा के साथ ये काम करते हैं। इस समय हमारे देश को जिस चीज़ की ज़रूरत है, इस समय हमारे बच्चों को जिस चीज़ की ज़रूरत है, उसके ऊपर ना तो ये राज्यों में बात करते हैं, ना ही केंद्र में बात करते हैं, ना ही विधानसभा में कोई बात की जाती है, ना ही लोकसभा में या राज्यसभा में बात की जाती है। ये ट्रेंड है इनका। दोनों, तीनों, सारे सारे पार्टीज। अभी आपने देखा होगा अंबानी की शादी, छोटे बेटे की अनंत की, तो इंडी गठबंधन के सारे नेता उसमें थे, जो जिसको ये गालियां निकालते हैं इलेक्शन के दिनों में, फिर टुकड़ा वहीं खाते हैं सारे, अडानी हो चाहे अंबानी हो, टुकड़ा वहीं खाएंगे, लेकिन चुनाव के दिनों में इनको गरियाएंगे ताकि आप वोट दे दें, फिर ये उनके साथ जाकर के बैठ करके टुकड़े खाएं। नियम है इनका, सभी पार्टियों का, सभी का ही नियम है ये। बीजेपी जब अपोजिशन में थी वो भी ऐसा ही करती थी, अब कांग्रेस एंड पार्टीज अपोजिशन में है तो वो भी ऐसा ही करती हैं। और हमारे लोग कितने भावुक हो जाते हैं, इनके लिए ही अपना सब कुछ, अरे अडानी ऐसे, अंबानी ऐसे, फलाना ऐसे, फलाना ऐसे। हमारे यहाँ मैं देखता हूँ कि ऐसा बच्चों में जोश और फतूर भरा हुआ है कि अगर किसी ने किसी नेता की फ़ोटो के ऊपर, मतलब कोई फ़ोटो फाड़ फाड़ दी, वो एक दूसरे को मरने मारने पे उतारू। इतना ज़्यादा ब्रेन वॉश, इतने ज़्यादा दिमाग ख़राब। जबकि होता क्या है कि जो बीजेपी में होते हैं वो कांग्रेस में चले जाते हैं जब इलेक्शन आता है, और जो कांग्रेस वाले हैं वो बीजेपी में आ जाते हैं इलेक्शन होने के थोड़े दिन पहले तक। ऐसे इन लोगों की नियम है, नेताओं के नियम है, लेकिन ये जनता को कैसे बेवकूफ़ बनाते हैं सभी, और उसके कम बेश हम लोग सारे दोषी हैं। मैं कुछ एक पॉइंट्स जो मुझे दर्शकों ने पॉइंट आउट किए हैं, मैसेज करे थे, तो उनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। एक था, मैं सरकारी अध्यापकों की बात करता हूं कि सरकारी स्कूल्स में टीचर्स होने चाहिए, तो कईयों ने बोला कि सरकारी टीचर्स काम ही नहीं करते, एम्प्लॉयज़ काम नहीं करते। बिल्कुल बिल्कुल गलत आरोप आप लगा रहे हैं।
मैं पूरे होशोहवास में कह रहा हूँ, अगर सरकारी एम्प्लॉयज़ और सरकारी अध्यापक काम नहीं करते तो चुनाव के समय नेताओं को इनकी याद क्यों आती है? प्राइवेट कंपनियों के ठेके पे करवा लें चुनाव। जब इलेक्शन होते हैं तो सिर्फ सिर्फ सरकारी एम्प्लॉयज़ काम करते हैं और इतना अच्छा काम करते हैं कि कोई भी आरोप नहीं लगाता, <clears throat> कोई भी किसी तरह के मिसमैनेजमेंट नहीं होते। क्यों, कैसे कर लेते हैं सरकारी कर्मचारी इतना <clears throat> बड़ा चुनावी महाकुंभ अरेंज कर लेते हैं बड़ी आसानी से? तब सरकारी एम्प्लॉयज़ मेहनती होते हैं, तब सरकारी एम्प्लॉयज़ ईमानदार होते हैं। लेकिन जब टीचर स्कूल में रखने हो तो क्या प्रोपेगेंडा, ये काम नहीं करते भाई साहब। तीन हज़ार स्कूलों में एक टीचर है और उसे खाना भी बनाना है, उसे बच्चों को पढ़ाना भी है, लेकिन मारना भी नहीं है, उनको दबकाना भी नहीं है, उनको डांटना भी नहीं है। अगर डांटेंगे तो माँ बाप सिर पे चढ़ाते हैं। एक टीचर है, पाँच या आठ क्लासेज हैं और माँ बाप ये बोलते हैं कि हमारा राजा बेटा अफसर तो बने लेकिन कोई उसको टोके ना। और नेताओं ने ये कानून बनाए हैं और जनता चाहती थी। टीचर के हाथ में क्या रह, रह गया है, सरकारी एम्प्लॉय के हाथ में है क्या, बताइए? नियम तो इन्होंने ही बनाए, बनवाए किसने? जनता ने। आपको मैं ताज़ा उदाहरण दे दूं, गर्मियों के दिन थे, मई जून के महीने में चुनावी रण में उस समय हमारा के क्षेत्र, गगरेट के क्षेत्र, जिला ऊना पूरा लोकसभा चुनाव की बात कर रहा हूं मैं, पूरा इंडिया ही चुनावी समर में था। उस दौरान हमारे यहाँ के एक कैंडिडेट थे जो लोकसभा चुनाव लड़ रहे थे। उन्होंने डीसी को फ़ोन लगाया और बोला, डीसी साहब आजकल हम गर्मियाँ बहुत हैं, पेरेंट्स के फ़ोन आ रहे हैं, तो आप छुट्टियाँ कर दो। वो वीडियो वायरल भी हुई, सबने देखी होगी। और आपने कभी उन्हीं नेता को डीसी को फ़ोन करते हुए सुना कि इस स्कूल में टीचर नहीं है, आप एक, एक टीचर अरेंज कर दो? कभी किसी किसी भी नेता ने बोला कि बच्चों को अध्यापकों की ज़रूरत है, वहाँ पे अध्यापक अरेंज करवा दिया जाए? क्यों नहीं बोला? क्यों कि हम लोग भी तो नहीं पूछते। हमारे यहाँ नेता आता है तो हम लोग हार डालने चले जाते हैं, फूल मालाएं पहनाएंगे, लेकिन प्रश्न नहीं करेंगे। अगर कोई प्रश्न करेगा भी उसको पीछे धकेल दिया जाएगा। फिर एक लिसनर ने, एक हमारे दर्शक ने बोला कि ज़्यादातर जो युवा चुनावों में चुनावी नेताओं के पीछे पीछे घूमते हैं वो तो ज़्यादातर नशेड़ी होते हैं। बिल्कुल सही। और मैंने बड़ा ऑब्जर्व करा इन चुनावों में, किसी भी नेता की पास जो वर्किंग मतलब जो फॉलोअर्स थे, उनके कार्यकर्ता थे, सौ से ज़्यादा नहीं है। सौ तो बहुत ज़्यादा हैं, दस पचास होते हैं बस। लेकिन वो युवा जो बच्चे होते हैं उनको वो मिसगाइड करते हैं, उनको वो ज़्यादातर नशों का सेवन करवाते हैं ताकि ये बच्चे इधर उधर सोच ही ना पाएँ। फिर उसके बाद क्या होता है, इन बच्चों को वो दो नंबर के काम में डाल देते हैं, इसलिए कि जो दो नंबर में काम करेगा उसको पुलिस का डर भी रहता है, फिर अगर पकड़ा जाएगा तो उसकी ज़मानत भी चाहिए, कोई उसको बचाने वाला चाहिए, तो वो काम होता है नेता, नेता करेगा। नेता को चाहिए कि जब वो कहीं से भी आए तो उसको हार डालने वाले चाहिए, दस पचास लोग तो चाहिए, भीड़ होनी चाहिए। चुनाव के दिनों में आपने देखा होगा। तो वो उन बच्चों को अब देखो, उन्होंने उनको तो बंदे चाहिए, उन्होंने उनको मिसगाइड करना है, उन्होंने अपने ऊपर आश्रित कर लेना है, फिर उसके बाद उनको अपना नौकर बना करके चलाना है। लेकिन हम लोगों ने भी कभी बात करी क्या? हमारे समाज ने कोशिश करी कि अच्छे टीचर्स मिल जाएं, युवाओं को ये तो पता चले कि ये वाला काम करेंगे तो हमारा सोर्स ऑफ इनकम अच्छा हो जाएगा, ये वाली ट्रेनिंग मिल जाए हमें। ऑनलाइन देखिए, ऑनलाइन बेचना, सामान बनाना, बेचना, बहुत चीज़ें हैं। कभी किसी को ट्रेनिंग मिली है, दी गई है, या किसी नेता ने बोला है? नहीं बोला है। स्कूल्स में टीचर नहीं है रोजगार के लिए। आप कोई भी ऐसी ट्रेनिंग भी, कोई ऐसा सोर्स ऑफ इनकम जो एक नंबर में हो। प्रधानमंत्री ने जरूर बोला कि पकौड़े बनाने से, जी हाँ, रोजगार का सबसे अच्छा साधन है, हमारे यहाँ के पकौड़े वाला है और रोज़ की दस पंद्रह हज़ार रुपया उसकी आमदनी है। पाँच सौ रुपया तो वो एक विधायक के ऊपर आरोप था कि पाँच सौ या सात सौ रुपया रोज़ उसको रिश्वत देता था वो। तो ऐसे बहुत सारे रोजगार के साधन हैं, उनके ऊपर कभी बात हुई हमारे यहाँ के बच्चों के साथ? नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? ना तो हमने सोचा और ना ही हमने अपने बच्चों को ये गाइड किया कि ईमानदारी से भी पैसा कमाया जा सकता है और ईमानदारी से भी आप ऐशो आराम प्राप्त कर पाते हैं। एक और बात कही गई थी कि आने वाले दिनों में हमारे बच्चों का जीवन यापन कैसा रहेगा, तो भाई साहब जीवन यापन आने वाले दिनों में खतरे से भरा रहेगा। वो इसलिए होगा क्योंकि ना तो हमारे बच्चों को धूप सहने की आदत है, ना ही उनको पसीने की आदत है, और जब तक पसीने से तरबतर नहीं होंगे तब तक वो कोई सफल नहीं होगा। गर्मियों में सब जगह पे एक बड़ा बड़ा मैं असाधारण सा ही सरकारी फरमान मैंने सुना कि जी आठ बजे स्कूल लगता है तो आप प्रेयर नहीं करवाएंगे सवेरे। क्यों नहीं करवाएंगे? कि धूप हो जाती है गर्मी में बच्चों को। अरे बच्चे वो आर्मी में जाएंगे, साधारण परिवारों के बच्चे तो पढ़ रहे हैं साधारण स्कूलों में, जिनके पास पैसा है उनके बच्चे तो एसी स्कूल्स में जाते हैं, सरकारी स्कूलों में तो हमारे आप साधारण परिवारों के बच्चे हैं। और अगर वो धूप सहेंगे ही नहीं, बचपन में ही नहीं धूप सह पाते, तो फिर वो आगे मेहनत कैसे करेंगे? हमारे बच्चों के पास टीचर है नहीं, हमारे बच्चों के पास खेलों के लिए कोच नहीं है, रोजगार उन्मुख कोई भी ऐसा सोर्स ऑफ इनकम हो जनरेट, उसके लिए ट्रेनिंग और सुविधाएं नहीं है, तो फिर हमारे बच्चे धूप और पसीना अगर नहीं सहेंगे तो क्या करेंगे बताइए, कैसे कर पाएंगे हम लोग? समझना पड़ेगा हम सबको।
ये बहुत खतरनाक ट्रेंड है। हमारे बच्चों को आदत होनी चाहिए धूप में रहने की भी और पसीने की भी। अगर ऐसा कर पाएंगे तभी वो क्रिकेट के ग्राउंड में भी, एथलेटिक्स के ग्राउंड में भी कुछ कर पाएंगे, अचीव कर पाएंगे। और अगर वो ऐसी मेहनत कर पाएंगे तो वो किसी भी फील्ड में उतर जाएंगे, ईमानदारी से ऐशो आराम की ज़िंदगी जी पाएंगे। जय हिंद, जय भारत।